पहला सवाल यह है कि क्या ईएमआई तीन महीने तक टालनी चाहिए? हम कह रहे हैं कि ऐसा बिल्कुल ना करें, कोशिश करें कि ईएमआई आप ना टालें। बड़ी वित्तीय आपदा है अगर आपके ऊपर तो ही फिर ईएमआई टालने के बारे में सोचें, क्योंकि ईएमआई टालने से लोन का बोझ जो है वो आपके ऊपर और बढ़ता दिखेगा। सबसे पहले तो गलतफहमी क्या है ये आपको बता देती हूँ। तीन महीने के लिए नहीं देनी होगी ईएमआई। आरबीआई गवर्नर ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है क्योंकि एक मार्च से एक मई की ईएमआई पर तीन महीने की केवल मोहलत दी गई है, ये छूट नहीं है। ब्याज जुड़ता रहेगा, केवल प्रिंसिपल अमाउंट पर ये मोहलत दी गई, यानी कि टाइम प्रिंसिपल के लिए है, इंटरेस्ट तो आपको यहाँ पर भरना ही है, वो लगता रहेगा। ईएमआई में मोहलत देने का अधिकार केवल बैंक्स के पास है। तीन ईएमआई टालने से कितना बोझ बढ़ेगा ये अब समझ लेते हैं। फर्ज कीजिए 50 लाख की लोन है आपकी, अवधि 10 साल की और ब्याज साढ़े आठ प्रतिशत आप दे रहे हैं। एक अप्रैल से ईएमआई अगर टाली आपने तो लोन पर ब्याज जो है पैंतीस हजार लग जाएगा। तो अप्रैल अंत तक लोन राशि जो है पचास लाख पैंतीस हजार हो जाएगी। अब मई में ईएमआई अगर टाली तो लोन पर ब्याज बढ़कर छत्तीस हजार हो जाएगा और मई अंत तक पचास लाख इकहत्तर हजार आपको भरने होंगे और जून अंत तक लोन राशि जो है वो इक्यावन लाख सात हजार तक पहुँच जाएगी, यानी कि ये तीन महीने टालने पर एक लाख सात हजार का अतिरिक्त ब्याज आपको लगेगा। ये नुकसान है, ये बोझ है जो कि आपको झेलना पड़ेगा। ईएमआई टालने के बाद विकल्प क्या होंगे ये आपको बता देते हैं। आपके लोन की मियाद तीन महीने बढ़ जरूर जाएगी, आपको अपनी ईएमआई बढ़ानी पड़ेगी और एक लाख सात हजार का एकमुश्त भुगतान करना होगा, लोन राशि यहाँ पर नहीं बढ़ेगी। तो इसको ध्यान में रखें। अगर आपकी स्थिति ठीक है, अगर आप भर सकते हैं तो ईएमआई को बिल्कुल ना टालें।
बिल्कुल, ये अगर आप भर सकते हैं तो ईएमआई को ना टालें, क्योंकि परेशानी फिर और बढ़ेगी जब आपको फाइनली तीन महीने बाद अपना कर, अपने कर्ज का भुगतान करना पड़ेगा। तो एक जो कंफ्यूजन है ईएमआई को लेकर वो मानसी आपके लिए क्लियर करती हुई दिख रही है इस समय। ठीक है, ये है जहाँ तक ईएमआई भुगतान का सवाल है। बैंक तो आज वैसे भी सारे अंडर परफॉर्म ही कर रहे हैं, तो फिर।